Welcome to study battle. हम लोग आज से फिर से स्टार्ट करेंगे ghatana chakra gs pointer भारतीय भूगोल जो है हम लोग का देख रहे हैं। इसमें से आज का जो लेक्चर रहेगा पर्वत श्रेणियाँ एवं पहाड़ियाँ, ठीक है, इसके विषय में देखेंगे। खासतौर से इस दक्षिण भारत के विषय में देखेंगे। दक्षिण भारत एवं मध्य भारत के पर्वत श्रेणी एवं पहाड़ियों के विषय में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो देर न करते हुए आज का सेशन का पहला क्वेश्चन क्या है, वन लाइनर क्वेश्चन है। भारत में सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है, सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला जो है अरावली पर्वत है, ठीक है, अरावली पर्वत श्रृंखला है सबसे प्राचीन है, ठीक है। इसकी अगर आ, इसकी सबसे ऊंची चोटी की नाम आ, अगर बात करें तो इसका सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर पर्वत, जो जिसके हाइट है 1722 मीटर, ठीक है, 1722 मीटर है सबसे उसकी ऊंची चोटी है, ठीक है, अरावली पर्वत की। देखिए आपको पता होना चाहिए कि भारत के जो भारत के बृहद क्षेत्रफल में जो प्रायद्वीपीय पठार है, प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति का, ठीक है, जैसे ये हमारा ये अपना प्यारा भारत है, ठीक है, तो ये जो है सब प्रायद्वीपीय पठार में आता है, ठीक है। प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति के है जो पुराने क्रिस्टली आग्नेय सेल हो गए तथा रूपांतरित सेलों से मिलकर बना है, ठीक है। और प्रायद्वीपीय भाग जो होता है गोंडवाना भूमि के अपवाह के कारण बना है, ठीक है। इसके अलावा हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। राजस्थान हो गया, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा एवं आंध्र प्रदेश राज्यों में से अरावली पर्वत श्रेणियाँ स्थित हैं। तो अरावली पर्वत श्रेणियाँ स्थित है कहाँ पे? राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में स्थित है। और ये लगभग 800 किलोमीटर इसका रेंज है, 800 किलोमीटर की लंबाई तक फैला हुआ है, ठीक है। गुजरात से लेकर राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली तक ये फैली हुई है। 800 किलोमीटर इसका रेंज है, जो कि बहुत ही प्राचीन काल का है। इसमें इसका मतलब कि ये 600 से लेकर 570 मिलियन वर्ष पूर्व के माना जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरावली श्रेणियाँ की अनुमानित आयु कितना है? 600 से लेकर 570 मिलियन वर्ष। अभी हम लोग क्वेश्चन को डिस्कस किए हैं। इसके अलावा देखिए हिमालय, किलिमंजारो, एटना एवं अरावली में से रेजिडुअल पर्वत का उदाहरण, रेजिडुअल पर्वत का जो उदाहरण है वो है अरावली पर्वत, ठीक है, अवशिष्ट पर्वत बोलते हैं, ठीक है, रेजिडुअल माउंटेन मीन्स अवशिष्ट पर्वत बोलते हैं। और दक्षिण भारत के नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है देश में हिमालय का पर्वत क्षेत्र, उत्तर भारत का विशाल मैदान, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार एवं पूर्वी तटीय मैदान में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र सबसे प्राचीन है? तो भारतीय प्रायद्वीपीय पठार जो है सबसे प्राचीन है, ठीक है। अब इतना आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है।
नेक्स्ट है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी है, सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी। और प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी, प्रायद्वीपीय भारत की भी सबसे ऊंची चोटी क्या नाम है? अनाईमुडी, ठीक है। इसकी ऊंचाई कितना है? अगर ऊंचाई पूछ सकता तो दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है अनाईमुडी का। यह केरल में स्थित है, केरल में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य सतपुड़ा श्रेणी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर से शुरू करके दक्षिण की ओर अगर पहाड़ियों का सही अनुक्रम बताएं, इसमें देखिए सबसे पहले आएगा अन्नामलाई, नन्नामलाई, ठीक है, जवादी पहाड़ियाँ, नीलगिरी और इसके बाद अन्नामलाई पहाड़ियाँ आएंगी, ठीक है, दक्षिण की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं नीलगिरी पहाड़ी में, नीलगिरी पहाड़ी में पूर्वी और पश्चिमी घाट मिलते हैं। नीलगिरी पहाड़ी को बोलते हैं ब्लू माउंटेन, क्या बोलते हैं? ब्लू माउंटेन, ये याद होना चाहिए, ब्लू माउंटेन बोलते हैं नीलगिरी पहाड़ी को। इसकी सबसे, अगर नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी की अगर बात करें, सबसे ऊंची चोटी है उसको बोलते हैं डोड्डा बेट्टा, डोड्डा बेट्टा बोलते हैं। इसकी हाइट है दो हज़ार छः सौ सैंतीस, ठीक है, दो हज़ार छः सौ सैंतीस इसकी हाइट है डोड्डा बेट्टा की, क्लियर। इसके अलावा देखते हैं कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्यों में से राज्यों के मिलन स्थान पर स्थित है, राज्यों के मिलन स्थान पर स्थित है नीलगिरी पहाड़ियाँ, ठीक है। और नेक्स्ट है नीलगिरी पर्वत स्थित है कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्यों में, ये तीनों तीनों राज्यों में स्थित है। और तीनों के जहाँ मिलन पॉइंट है, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कर्नाटक का मिलन पॉइंट है, यहाँ पे तमिलनाडु का और यहाँ पे एक केरल, तो ये तीनों का जो मिलन पॉइंट है यहाँ पे क्या है, नीलगिरी पहाड़ी है। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय समुद्र शास्त्रियों ने अरब सागर के तल में मुंबई से पश्चिम, मुंबई से पश्चिम दक्षिण पश्चिम में लगभग 455 किलोमीटर दूर एक नए 1505 मीटर ऊंचे पर्वत की खोज किया है। इस पर्वत का क्या नाम रखा है? इस पर्वत का नाम रखा है रमन सागर पर्वत, रमन सागर पर्वत इसका नाम रखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरावली, सतपुड़ा, अजंता सह्याद्री पर्वत श्रेणियों में से वह जो केवल एक ही राज्य में विस्तृत है, केवल एक ही राज्य में विस्तृत है, अजंता पर्वत श्रेणी है जो महाराष्ट्र में है, ठीक है। अजंता पर्वत श्रेणी केवल महाराष्ट्र में है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र, कर्नाटक एवं गोवा में से पश्चिमी घाट कहलाते हैं। पश्चिमी घाट को कहते हैं सह्याद्री। महाराष्ट्र, कर्नाटक एवं गोवा में पश्चिमी घाट कहलाते हैं, सह्याद्री कहलाते हैं। तो आई ये, ये आपको पता होना चाहिए सह्याद्री किसको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ियों का दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते क्रम में अगर हम अनुक्रम दिखाएं तो सबसे पहले दक्षिण में देखिए सतमाला की पहाड़ियाँ हैं, कैमूर की पहाड़ियाँ, नागा की पहाड़ियाँ और पीर पंजाल की पहाड़ियाँ, ठीक है। देखिए सतमाला की जो पहाड़ियाँ हैं कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। देखिए मैं आपको एक बार और डिस्कस करता हूँ क्योंकि हमें दक्षिण से उत्तर की ओर दिखाना है। सतमाला की पहाड़ियाँ कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है, ठीक है। कैमूर की पहाड़ी, कैमूर की पहाड़ी मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से लेकर बिहार में, तो इसको बिहार बोल सकते हैं क्योंकि कैमूर डिस्ट्रिक्ट भी है, तो यहाँ पे बिहार, बिहार और मध्य प्रदेश का कुछ हिस्सा आ गया, ठीक है। और नागा की पहाड़ियाँ, नागा की पहाड़ियाँ आपको पता है, नाम से ही पता चल रहा है, भारत में, भारत म्यांमार सीमा, भारत म्यांमार सीमा। और पीर पंजाल की पहाड़ियाँ हैं जो जम्मू कश्मीर से हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर से लेकर हिमाचल प्रदेश में। क्लियर? तो I think सार, सारे को आपको पता होगा। अगर देखोगे तो आप उत्तर से दक्षिण से उत्तर करोगे तो सबसे पहले आएगा सतमाला, फिर कैमूर, फिर नागा, फिर पीर पंजाल आएगा, जो कि सबसे उत्तर में होगा। नेक्स्ट है कडाम, कडामम पहाड़ियाँ जिन राज्यों की सीमाओं पर स्थित हैं, कडामम पहाड़ियाँ जिन राज्यों के पहाड़ों पर स्थित हैं वह है वह केरल एवं तमिलनाडु, केरल एवं तमिलनाडु, ठीक है। दक्षिणी पश्चिमी घाट के केरल और केरल के दक्षिण पूर्वी हिस्से तथा तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में स्थित है। <clears throat> इसके अलावा देखते हैं भारत का नहीं सॉरी सेवराय पहाड़ियाँ स्थित है। सेवराय पहाड़ियाँ जो स्थित हैं तमिलनाडु में स्थित है सेवराय पहाड़ियाँ, ठीक है। ये तमिलनाडु के सलेम के पास अवस्थित है ये सेवराय पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन बालघाट। देखिए काडामम जो पहाड़ी है, काडामम के विषय में भी डिस्कस किए थे, काडामम पहाड़ियाँ यहाँ पे भी तो केरल और तमिलनाडु में है। इसके लिए देखिए इलायची की खेती बहुत ज़्यादा होता है काडामम पहाड़ियाँ पर, इलायची की खेती, इसलिए इनको बोलते हैं इलायची, इलायची पहाड़ी भी बोलते हैं, काडामम पहाड़ी को बोलते हैं इलायची पहाड़ी, क्योंकि यहाँ, यहाँ पे इलायची की खेती बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बालघाट श्रेणी, हरिश्चंद्र श्रेणी, मांडो पहाड़ी तथा सतमाला पहाड़ियों में से महाराष्ट्र में स्थित नहीं है। महाराष्ट्र में जो स्थित नहीं है उसको क्या बोलेंगे? मांडो पहाड़ियाँ, ठीक है। मांडो पहाड़ियाँ जो है गुजरात में स्थित हैं और शेष जो है बालाघाट, हरिश्चंद्र और सतमाला पहाड़ियाँ महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट देखिए मिलान करना है तो सही सुमेलित हम लोग डायरेक्ट आंसर ही देख रहे हैं। जो महादेव पहाड़ियाँ हैं मध्य भारत में स्थित हैं, मिकिर पहाड़ी जो है पूर्वोत्तर भारत में स्थित है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महादेव पहाड़ियाँ भाग है, महादेव पहाड़ी जो भाग है सतपुड़ा श्रेणी का भाग है। धूपगढ़ चोटी, धूपगढ़ चोटी जो है सतपुड़ा रेंज में है स्थित है। सत धूपगढ़ चोटी जो है सतपुड़ा रेंज में स्थित है। और पारसनाथ पहाड़ी, पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई यह पूछ रहा है, पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई कितना है, तो इसका है तेरह सौ पैंसठ मीटर है पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई। ये कहाँ पे है? पारसनाथ पहाड़ी जो है झारखंड, झारखंड स्टेट में है, ठीक है, झारखंड राज्य के गिरिडीह जिले में स्थित है। क्लियर हुआ? और नेक्स्ट देखते हैं, सही सुमिलित करना, इसको भी देख लेते हैं। सही सुमिलन है, हम लोग डायरेक्ट आंसर देख रहे हैं। देखिए इसको याद कर लीजिएगा, पहाड़ी और राज्य। गारो पहाड़ी जो है, गारो पहाड़ी कहाँ पे है? मेघालय में है। क्लियर। और मीरी पहाड़ी अरुणाचल प्रदेश राज्य, और कोल्लई मलाई पहाड़ी पहाड़ी जो है तमिलनाडु राज्य में है। इसके अलावा देखिए डालमा पहाड़ियाँ झारखंड में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम एवं नन्नामलाई में से भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है। कार्डमम पर्वत श्रेणी जो है सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है। ये इलायची की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त है, बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है यहाँ पे इलायची का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व का सही क्रम बताना है। पश्चिम से पूर्व, पश्चिम से पूर्व को देखेंगे तो सबसे पहले पश्चिम में आएगा आपका सतपुड़ा जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक है। इसके बाद आएगा महादेव, सतपुड़ा के बाद क्या क्या आएगा? महादेव पहाड़ियाँ, फिर मैकाल और छोटा नागपुर पहाड़ी है। क्लियर। तो अब एक पूर्व से पश्चिम से पूर्व की ओर एक अनुक्रम है, तो इसको आप देख लीजिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उच्चावच आकृति का पश्चिम से पूर्व, उच्चावच आकृति का पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते क्रम का सही क्रम बताना है। तो पश्चिम से पूर्व इसमें बताना है, तो महादेव पहाड़ी सबसे पश्चिम में है, इसके बाद मैकाल, फिर छोटा नागपुर और खासी जो है मेघालय रेंज में है, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, एक सही अनुक्रम बता सकते हैं। क्लियर हुआ? इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सही कथन बताना है। सही कथन में इसको एक बार देख लेते हैं। सही कथन डायरेक्ट हम लोग आंसर ही देख रहे हैं, सही कथन जो है वही देखेंगे। दक्षिणी पश्चिमी घाट जो है दक्षिणी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है और पश्चिमी घाट में अनाईमुडी दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी है। ताप्ती नदी सतपुड़ा के दक्षिण में है और नर्मदा नदी तथा ताप्ती नदी पुरानी रिफ्ट घाटियाँ मानी जाती है और इनका जो मुहाना है ये जो बहती हैं पश्चिम की ओर बहती हैं, ठीक है।
ये आपको एक्स्ट्रा नॉलेज मिला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट के संबंध में सही कथन बताना। पश्चिमी घाट के संबंध में जो सही कथन है यह है, एक भ्रंशित पर्वत है, इसका पूर्वी ढाल क्रम से नीचा होता हुआ पठार है और इसका उत्तरी लावा जो है बेसाल्ट से आच्छादित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोडाई कनाल, कोडाई कनाल किस पहाड़ी पर स्थित है? कोडाई कनाल जो है पालनी तमिलनाडु में स्थित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकंदरा, मुकंदरा पहाड़ियाँ, डोरा पर्वत, अलवर पर्वत और गिरवा पर्वत में से कौन सा पहाड़ियाँ राजस्थान में विंध्य पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? तो इसका राइट आंसर है मुकंदरा पहाड़ियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा गलीकोंडा, सलहेर और सिकरामगट्टा, मादुगुला कोंडा में से कौन सी पर्वतीय चोटी पूर्वी घाट में स्थित नहीं है? इसका राइट आंसर है सलहेर जो है पूर्वी घाट में स्थित, पर्वतीय चोटी पूर्वी घाट में स्थित नहीं है, ठीक है, सलहेर पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सही मिलान करना इसको। देखिए केरल जो है कौन केरल की केरल में राज्य में सबसे ऊंची चोटी देखना है, तो सबसे ऊंची चोटी केरल राज्य में अनाईमुडी है, नागालैंड में सारामती है, उत्तराखंड में नंदा देवी और तमिलनाडु में दोद्दा बेट्टा है। क्लियर, तो इसको आप सही से मैचिंग करा लीजिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं, सतपुड़ा क्षेत्र में स्थित श्रेणियों में से पश्चिम से पूर्व की ओर उनकी स्थिति को दर्शाने का सही क्रम बताना है। तो पश्चिम से पूर्व देखना, सबसे पश्चिम में बड़वानी की पहाड़ियाँ, फिर महादेव, फिर मैकाल की पहाड़ियाँ हैं। नेक्स्ट, अन्नामलाई, नीलगिरी, कार्डमम एवं शिवराव पहाड़ियों में से कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियाँ हैं। कन्याकुमारी जो सटी पहाड़ियाँ हैं उसको बोलते हैं कार्डमम पहाड़ियाँ, ठीक है। तो I hope clear हो गया होगा इतना। और इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, कानन देवन, नीलगिरी, दार्जिलिंग एवं गिरनार में से पहाड़ियों पर चाय बागान नहीं है, कौन से पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? इसका राइट आंसर देखिए गिरनार पहाड़ी जो है वहाँ पे चाय बागान नहीं है, ठीक है। तो ये रहा हम लोग का दक्षिणी भारत से इम्पोर्टेंट जो भी हमारा फैक्ट मिला हम आपको डिस्कस किए हैं, ठीक है। और I hope मुझे, मुझे अनुमान है कि सारा क्वेश्चन इसमें से कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अगर कहीं भी और भी एक्स्ट्रा रहेगा तो मैं नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस कर लूँगा, ठीक है। तो नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करते हैं पर्वत चोटियाँ, इसको देखते हैं पर्वत चोटियों के विषय में।
यहाँ पर्वत चोटियों के विषय में, पर्वत चोटियाँ जो है फोर्थ चैप्टर इसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट स्थित है। माउंट एवरेस्ट जो है नेपाल में स्थित है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट जो है विश्व का सबसे सर्वोच्च पर्वत शिखर है, सबसे हाईएस्ट पर्वत शिखर है और इसकी ऊंचाई कितना है? 8848 मीटर है, ठीक है। नेपाल में स्थित है, ये तो क्लियर हो गया है। और इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे ऊंचा पर्वत शिखर, अभी हमने क्वेश्चन देखा माउंट एवरेस्ट, इसका हाइट कितना है? 8848 है, ठीक है। और बचेंद्री पाल जो पहली भारतीय महिला हैं, बचेंद्री पाल जो प्रथम भारतीय महिला जिन्होंने एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त किया था उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यही है, प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई थी बचेंद्री पाल, कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में सफल हुई थी, ठीक है। और इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाले पहली महिला कौन बनी है? पहली महिला है जुको तोबाई है, जुको तोबाई है पहली महिला है, ठीक है। ये कहाँ की रहने वाली है? जापान की, जापान की महिला है जुको तोबाई, जो कि उन्होंने उन्नीस सौ पचहत्तर में ही चढ़ाई कर दिया था, क्लियर। और इन्होंने एक और इतिहास रचा है, ऐसा ये सातों महाद्वीप के सर्वोच्च शिखर पर चढ़ने वाली महिला है जुको तोबाई। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जुको तोबाई के विषय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बचेंद्री पाल, चंद्रप्रभा एतवाल, जया छत्री तथा संतोष यादव में से दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली महिला पर्वतारोही कौन है? तो महिला पर्वतारोही हैं संतोष यादव हैं, ठीक है। दो बार इन्होंने चढ़ाई किया है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं एक बार। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली द्वितीय भारतीय महिला संतोष यादव, अभी देखें, भारत की सर्वोच्च ऊंची चोटी है, सर्वोच्च पर्वत चोटी है केटू गाडविन ऑस्टिन। केटू गाडविन ऑस्टिन जो है भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर है, ठीक है। माउंट गाडविन ऑस्टिन केटू को बोलते हैं। ये कहाँ पे स्थित है? काराकोरम रेंज में स्थित है, काराकोरम रेंज में, ठीक है, काराकोरम रेंज में स्थित है। और इसकी हाइट कितना है केटू गाडविन ऑस्टिन? आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, ठीक है। और माउंट एवरेस्ट का कितना था? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, जो कि पूरा विश्व की सर्वोच्च चोटी है। और भारत की सबसे सर्वोच्च चोटी है केटू गाडविन ऑस्टिन। I think आपको क्लियर हो गया होगा। यह जो है केटू जो पीओके वाला एरिया है वहाँ पे स्थित है। और भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी की अगर बात किया जाए तो कंचनजंगा है। कंचनजंगा यह कहाँ पे स्थित है? सिक्किम राज्य में स्थित है। इसकी हाइट कितना है कंचनजंगा की? आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर, तो थोड़ा सा कम है, केटू गाडविन ऑस्टिन से थोड़ा सा कम है। तो इसको क्वेश्चन को देख लेते हैं एक बार और।
भारत की सबसे ऊंची चोटी आपने देख लिया केटू गाडविन ऑस्टिन, और कंचनजंगा, मकालू, काराकोरम तथा माउंट एवरेस्ट में से भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है कंचनजंगा। सही क्रम बताना है, देखिए सबसे सही क्रम दिखाना है इसको, तो माउंट एवरेस्ट सबसे हाईएस्ट है, उसके बाद केटू गाडविन ऑस्टिन, उसके बाद कंचनजंगा। सबका हाइट आपने देख लिया 8848 मीटर माउंट एवरेस्ट का, केटू गाडविन ऑस्टिन का 8611 और कंचनजंगा का कितना हाइट है आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर, सब मीटर में है। इतना क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ पर स्थित है? नेपाल और सिक्किम में, अभी हम लोग डिस्कस किए थे। नंदा देवी चोटी, इसके विषय हम देखते हैं। नंदा देवी, नंदा देवी जो चोटी है गढ़वाल हिमालय का भाग है, गढ़वाल हिमालय का, ये भारत की फोर्थ नंबर की सर्वोच्च चोटी है, तो इतना पता होना चाहिए। नहीं सॉरी, हाँ, भारत की थर्ड नंबर की सबसे ऊंची चोटी है। पहला है केटू गाडविन, दूसरा कंचनजंगा और तीसरा जो है नंदा देवी है, जो कि भारत की तीसरी सर्वोच्च चोटी है नंगा पर्वत, ठीक है। <clears throat> नंगा पर्वत, सॉरी नंगा पर्वत और नंगा देवी, नंगा देवी चोटी में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। ये जो है नंगा, नंगा, नंगा देवी चोटी जो है फोर्थ नंबर पे है, नंगा पर्वत जो है थर्ड नंबर का है, क्लियर। और ये देखिए नंदा देवी चोटी की हाइट कितना है, सात हज़ार आठ सौ सोलह मीटर है, सात हज़ार आठ सौ सोलह मीटर। यहीं पे पूरा नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान के विषय में आपने पढ़े होंगे, तो यहीं पे है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। यह विश्व धरोहर में सम्मिलित भी है, संरक्षित है, उन्नीस सौ अट्ठासी में इसको मिला है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंदा देवी शिखर स्थित है उत्तराखंड में। गुरु पर्वत शिखर जो चोटी स्थित है राजस्थान में है। अरावली का सबसे उच्चतम शिखर है गुरु शिखर, इसका हाइट कितना सत्रह सौ बाईस मीटर, क्लियर। यह राजस्थान के सिरोही जिले में स्थित है। इसके अलावा देखते हैं हिमालय की चोटियों का पूर्व से पश्चिम, देखिए इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना। पूर्व से पश्चिम की ओर पूछ रहा है तो सबसे ऊंची पूर्व के पश्चिम सबसे पहले देखिए नामचा बरवा आ गया, नामचा बरवा, उसके बाद कंचनजंगा, माउंट एवरेस्ट और नंदा देवी है, पूर्व से पश्चिम की तरफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गोसाई, गोसाई थान, कामेत, नंदा देवी और त्रिशूल पर्वत में से भारत में अवस्थित पर्वत शिखर जो नहीं है, गोसाई थान जो है भारत में स्थित नहीं है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोसाई थान जो है कहाँ पे स्थित है, क्वेश्चन आ सकता है। तो गोसाई थान जो स्थित है नेपाल, नेपाल सीमा के निकट स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सही सुमेलित करना है, सही सुमेलित करना। माउंट आबू जो है अरावली पर्वत श्रृंखला का चोटी है माउंट आबू, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं कोडाई कनाल जो है पालनी पहाड़ी का है, उटकमंड जो है नीलगिरी पहाड़ी का चोटी है और शिमला जो है धौलाधार श्रेणी का है।
ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं, मध्य प्रदेश का सर्वोच्च शिखर जिसका नाम है धूपगढ़ स्थित है, सतपुड़ा श्रेणी में धूपगढ़ स्थित है। क्लियर। इसके अलावा देखते हैं गौरलाटा चोटी किस पार्ट में? गौरलाटा चोटी जो है सामरी पार्ट में स्थित है। ठीक है, सामरी पार्ट में स्थित है। इसके अलावा देखते हैं आ, मिलान करना है, क्या करना है? सज्जनगढ़, लीलागढ़, कुंभलगढ़, तारागढ़ में से एक अरावली का उच्चतम शिखर है कुंभलगढ़ जो है सबसे उच्चतम शिखर है। ठीक है, तो ये रहा चैप्टर। अब नेक्स्ट चैप्टर हम लोग डिस्कस करें घाटियों के विषय में। इसका भी कुछ थोड़ा बहुत क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। घाटियाँ, कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच में स्थित हैं वे हैं कुल्लू घाटी जो है धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में स्थित है कुल्लू घाटी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीलांग घाटियाँ उत्तराखंड राज्य में स्थित है नीलांग घाटी। और इसके अलावा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही सुमेलित करना है घाटी और कौन से राज्य में है। मूर्खा घाटी जो है लद्दाख रेंज में है, मूर्खा मूर्खा घाटी मरखा घाटी लद्दाख रेंज में है। जुकू घाटी, जुकू घाटी जो है नागालैंड में है। ठीक है, और सांगला घाटी जो है, सांगला घाटी ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है सांगला घाटी। और रिथांग घाटी जो है सिक्किम में स्थित है। ठीक है, तो I think इतना देखा। इसके अलावा देखिए निम्नलिखित कथन का सही कथन बताना है इसमें। मौन घाटी जो है साइलेंट वैली बोलते हैं इसको, राष्ट्रीय वन के निकट पत्थर पत्थर का डा, डाऊ जल विद्युत परियोजना बनाने का प्रस्ताव है। और कुंती नदी मौन घाटी या साइलेंट वैली के वर्षा प्रचुर वनों से उद्भवित अद्भुत होती है। ठीक है, भारत में शांति घाटी स्थित है, केरल राज्य में भारत में शांति घाटी स्थित है। ठीक है, केरल के पलक्कड़ जिले में स्थित है। ठीक है, यह पश्चिमी घाट के नीलगिरी पहाड़ी पर स्थित है शांत घाटी। ठीक है, हमने कुल्लू घाटी के विषय में देखा, नीलांग घाटी के विषय में देखा जो उत्तराखंड राज्य में है। इसके अलावा देखिए नीलांग घाटी जो है भारत चीन की सीमा के निकट स्थित है। ठीक है, उन्नीस सौ बासठ का जब भारत और चाइना के बीच युद्ध हुआ था इसको बंद कर दिया गया था। फिर बाद में 2015 में इसको पर्यटकों के लिए खोल दिया गया। बाकी मरखा घाटी को आपने देखा ही, लद्दाख में मरखा घाटी हो गया। ठीक है, जुफू घाटी को आपने देखा ही, पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड में जुफू घाटी हो गया। सारे क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लिए घाटियों से रिलेटेड, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनने का चांस रहता है। ठीक है, यूथांग घाटी आपने देखा है सिक्किम सिक्किम में है। ठीक है, और बस घाटियों में बस इतना ही। नेक्स्ट देखते हैं दर्रे वाला चैप्टर। दर्रे वाला चैप्टर को देखते हैं। दर्रे में देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन है पालघाट। पालघाट जो है, पालघाट स्थित है कहाँ पे? पालघाट स्थित है नीलगिरी और अन्ना महाली अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य है पालघाट। ठीक है, भोरघाट, भोरघाट स्थित है महाराष्ट्र में। भोरघाट कहाँ पे स्थित है? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में दो है, भोरघाट और थालघाट, क्वेश्चन आता है, भोरघाट और थालघाट जो है दर्रा जो है महाराष्ट्र में स्थित है। पालघाट आपने देखा केरल में, ठीक है, पालघाट केरल में। इसके अलावा देखें लिपुलेख दर्रा, लिपुलेख दर्रा जो है उत्तराखंड में स्थित है, लिपुलेख दर्रा, ठीक है, लिपुलेख दर्रा कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में। लेह जाने का रास्ता है, जोजिला दर्रे से लेह जाने का रास्ता है, जोजिला दर्रे से ले जा सकते हैं। इसके अलावा देखते हैं वर्ष 2006 के लगभग मध्य में भारत और चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए पुनः खोल गया, खोला गया, कौन से दर्रा खोला गया? नाथुला दर्रा है, ठीक है, नाथुला दर्रा को पुनः खोल दिया गया, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सही सुमेलित करना है स्टेट और दर्रे। माड़ा और नीति जो दर्रा है उत्तराखंड राज्य में है, माड़ा और नीति। इसके अलावा देखते देख लेते हैं लिपुलेख हो गया, लिपुलेख हो गया और नामा हो गया, ठीक है, मुलिंगला हो गया, भिंगरी हो गया, ये सब कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। लद्दाख में, लद्दाख में जो दर्रा है जोजिला दर्रा, इसके अलावा काराकोरम का आपको पढ़ा ही, कारा, काराकोरम, ठीक है, जोजिला आपने देख लिया, खारदुलंगा हो गया, चांगला हो गया, ये सब कहाँ पे है? लद्दाख में। जम्मू और कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में बनिहाल हो गया, पीर पंजाल, पीर पंजाल, क्लियर। सिक्किम में, सिक्किम में आपने देखा नाथुला हो गया, जेलेपला, जेलेपला, ठीक है। महाराष्ट्र का आपने बताया, महाराष्ट्र को हमने बताया थालघाट भोरघाट महाराष्ट्र का, केरल का पालघाट हो गया, अरुणाचल प्रदेश का देख सकते हैं दीफू हो गया, बामडीला हो गया, सेला हो गया, ठीक है। तो सारे स्टेट का हम लोग लगभग देख लिए जहाँ पे होता है। देखिए लद्दाख में, लद्दाख में चांगला दर्रा है। हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश का नहीं देखे थे, हिमाचल प्रदेश में रोहतांग हो गया, शिपकिला हो गया, शिपकिला हो गया और बाड़ालाचा हो गया, ठीक है, बाड़ालाचा भी यहीं पे है, बाड़ालाचा, ठीक है, और भाबा हो गया, पारंगला हो गया, ये सब कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश को देखें, इसका, इसका जो दर्रा है बामडीला है। उत्तराखंड में, उत्तराखंड के जो दर्रा है सेला, ठीक है। तो दर्रे के विषय में देखें हैं कौन से स्टेट में कौन सा दर्रा पाया जाता है। इसके अलावा देखिए थाल घाट, भोर घाट, खैबर दर्रा और पाल घाट में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में स्थित नहीं है? खैबर दर्रा जो है पश्चिमी घाट श्रृंखला में स्थित नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खैबर दर्रा के विषय में देख लिए हम लोग। नेक्स्ट है किगरी, विनती और नीति और माड़ा क्या है? एक तरह के दर्रे हैं, इस तीनों ही दर्रे का नाम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पर्वतीय दर्रा और राज्य के विषय में देखते हैं। बुम, बुमला अरुणाचल प्रदेश में, जेलेपला सिक्किम में, मुलिंगला उत्तराखंड में और शिपकिला जो है हिमाचल प्रदेश में हम लोग देखे थे। इसके अलावा देखिए रोहतांग दर्रा भी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और पर्वतीय दर्रों का पश्चिम से पूर्व का सही अनुक्रम है। शिपकिला हो गया, लिपुलेख हो गया, नाथुला हो गया और बामडीला हो गया। ये पश्चिमी से पूर्व की ओर स्थित है। जोजिला, नाथुला, खैबर और रोहतांग में से वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है, तो नाथुला दर्रा जो है सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है। इसकी हाइट कितना है? चौदह सौ, चौदह हज़ार चार सौ पचास फीट है इसका, ठीक है। तो हम लोग लगभग हर स्टेट के दर्रे को देख लिए हैं, आप इसको जाकर रिपीट करिएगा। दर्रा किसे कहते हैं? दर्रा जो होता है, जैसे दर्रा किसे कहते हैं, किसी पर्वत या पहाड़ों में स्थित जो निचला भाग होता है, जैसे ये पहाड़ी है तो ये जो निचला भाग है, ठीक है, जिससे होकर स्थल मार्ग गुजरता है, जिससे हम पास कर सकते हैं, ठीक है, स्थल मार्ग, उसे ही दर्रा कहते हैं, ठीक है। दर्रा पर्वत श्रेणी जो है बेसिन से होकर गुजरता है। भारत के हिमालय और पश्चिमी घाट में अनेक दर्रे हैं, तो आपने देख लिया, बहुत सारे दर्रे को देखे हैं, जो हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, सब हिमालय के पार्ट में है, सिक्किम हो गया। इनसे सड़क और रेल मार्ग भी निकलते हैं, तो ठीक है। तो हम लोग देखें लद्दाख में दर्रे को देखें, काराकोरम हो गया, लद्दाख में दर्रे को देखें, इसके अलावा श्रीनगर में देखें, हिमाचल प्रदेश में देखें, ठीक है, सिक्किम में देखें, अरुणाचल प्रदेश में देखें, सारे स्टेट को मोस्टली हम लोग स्टेट को कवर कर लिए हैं। महाराष्ट्र में दर्रे को देखो, पालघाट भोरघाट हो गया, महाराष्ट्र का दर्रा हो गया, ठीक है, अरे सॉरी थालघाट भोरघाट, पालघाट जो है केरल में है, ठीक है। तो जो जो इम्पोर्टेंट दर्रे हम लोग सारा कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट चैप्टर में देखते हैं हिम रेखा और हिमनद, जो कि बहुत छोटा चैप्टर है। तो हिम रेखा और हिमनद जो है बहुत छोटा है, इसको विषय में थोड़ा सा देख लेते हैं। हिम हिमालय में हिम रेखा जो है कितना मीटर के पूर्व में, कितना देखिए तिरालीस सौ से लेकर छः हज़ार मीटर के बीच पूर्व में है हिमालय हिम रेखा, ठीक है। नेक्स्ट है सबसे बड़ा हिमनद, सबसे बड़ा हिमनद जो है सियाचिन है। चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ पे स्थित है? केदारनाथ मंदिर के उत्तर में है चौराबाड़ी ग्लेशियर, ठीक है। बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा इसमें क्वेश्चन नहीं है, फिर भी देख लेते हैं इसको। हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति है सबसे अधिक है, सबसे अधिक पिघलने की गति इसका। और हिस्पार, जेमू, मिलाप, रूपल हिमनदों में से कौन सा हिमनद उत्तराखंड के कुमाऊं प्रक्षेत्र में स्थित है? उसका नाम है मिलाप हिमनद, ठीक है। सियाचिन हिमनद नुब्रा घाटी के उत्तर में है सियाचिन हिमनद। और कंचनजंगा हो गया, रंडून हो गया, गंगोत्री केदारनाथ में से सबसे बड़ा हिमनद जो है गंगोत्री हिमनद का है, सबसे बड़ा हिमनद है, ठीक है।
और देखते हैं नेक्स्ट में सही सुमेलित करना है। बंदरपुछ जो है हिमनद जो है यमुना नदी पे है, बारह सिरगिरी जो है चिनाब नदी पे, मिलाप जो है गोरी गंगा पे, सियाचिन जो है नुब्रा नदी पर, जेमू जो है तीस्ता नदी पर है। ठीक है, अब देखते हैं पठार के विषय में। पठार, पठार में जो पहला क्वेश्चन है हम लोग का, भारत के दक्कन के पठार पर बैसाल्ट निर्मित लावा जो शैलों का निर्माण हुआ है क्रिटेशियस युग में हुआ है, क्रिटेशियस युग में। देखिए जो भारतीय भारतीय सॉरी प्रायद्वीपीय भारत की जो चट्टानी की उत्पत्ति लगभग कितने 3600 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। और कार्बोनिफेरस युग में के पहले जो था गोंडवाना लैंड का एक भाग था। ठीक है, इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघालय का पठार भाग है प्रायद्वीपीय खंड का, मेघालय का पठार भाग है। ठीक है, और भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित है सेनोजोइक महाकल्प में। सेनोजोइक महाकल्प सारे इरा को देखेंगे। सेनोजोइक हम लोग जब विश्व का भूगोल पढ़ेंगे तो सारे इरा को हम लोग डिस्कस करेंगे बहुत ही अच्छा वे में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छोटा नागपुर पठार का सर्वाधिक घना बसा जो जिला है धनबाद, किसके लिए बहुत फेमस है? खनन उद्योग का विकास तथा औद्योगिकरण के कारण एक औद्योगिकरण के है एक बहुत ही घना बसा जिला है। छोटा नागपुर पठार एक अग्रगंभीर है, अग्रगंभीर है छोटा नागपुर पठार। ठीक है, और इसका हाइट अगर पूछ सकता है तो छोटा नागपुर पठार की हाइट है 1100 मीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें देखिए सही सुमेलित करना है, सही बताना है कि ए बी सी डी में कहाँ कहाँ पे है। ए बी सी डी में क्या है, ए देखिए पार्ट यहाँ पे है, महाराष्ट्र गुजरात साइड है, तो इसको बोलेंगे नर्मदा घाटी क्षेत्र ए को। बी देखिए यहाँ पे है, बी है छत्तीसगढ़ है, तो छत्तीसगढ़ के मैदान को क्या बोलेंगे, बी है। और जो सी वाला रेंज है छोटा नागपुर पठार है, और डी वाला जो रेंज है, डी वाला रेंज है पश्चिमी घाट है, सब सब पश्चिमी घाट का क्षेत्र है, तो पश्चिमी घाट के पूर्व में वृष्टि छाया क्षेत्र इसको बोल सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा देखते हैं मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार और दक्कन का पठार तथा प्रायद्वीपीय का पठार में से अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है, तो मालवा का पठार जो है स्थित है। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा, मालवा का पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दंडकारण्य क्षेत्र अवस्थित है, दंडकारण्य क्षेत्र जो स्थित है छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तेलंगाना, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में स्थित है। ठीक है, दंडकारण्य क्षेत्र जो है भारत के मध्यवर्ती क्षेत्र में स्थित है दंडकारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भुवन पहाड़ियाँ, गारो पहाड़ियाँ, खासी एवं जयंतिया पहाड़ियों में से मेघालय का अंश जो नहीं है उसे बोलते हैं भुवन पहाड़ियाँ। क्लियर।
ठीक है, ये हम लोग का पठार से भी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था हम लोग सारा देख लिए। अब इसको नेक्स्ट लेक्चर में लेके चलेंगे भारतीय विभाजन का पार्ट नंबर थर्ड। ठीक है, भौतिक विभाजन का पार्ट नंबर थर्ड देखेंगे, भौतिक विभाजन चैप्टर देख रहे हैं। इसका थर्ड सेकंड पार्ट को अभी कंप्लीट कर लिए, थर्ड पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे तटीय भाग हो गया, भारत की तटरेखा, भारतीय राज्य के विषय में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you so much.